Hello friends, welcome back to Kumkum kitchens. बारिश का मौसम चल रहा है और ऐसे में हमें कुछ कुरकुरा चटपटा सा खाने का दिल करता है, तो मैं आपके लिए एक ऐसी ही कुरकुरी चटपटी सी रेसिपी लेकर आई हूँ। जी हाँ, आज हम बनाएंगे गुजरात के मशहूर fafda, जो कि बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। यहाँ हमने लिया है 150 ग्राम बेसन, एक बड़ा चम्मच ऑयल लेंगे, एक छोटा चम्मच पापड़ खार, नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन हम लेंगे आधा चम्मच और पानी यहाँ मैंने लगभग 50 एम एल के आसपास लिया है। सबसे पहले एक बाउल में हम बेसन को डाल देंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच लगभग ऑयल डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए, ऑयल हमारा इतना होना चाहिए कि ये मुट्ठी में आसानी से बन जाए। देखिए इस तरीके का। अब इसमें मैंने अजवाइन डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम जो पानी हमने लिया है इस पे हम नमक और पापड़ खार डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी से हमें ये डो तैयार करना है। यदि आपको पापड़ खार ना मिले तो आप क्या कीजिए कि आधा चम्मच बेकिंग पाउडर को सीधे बेसन में मिक्स कर लीजिए। अब इससे हम डो तैयार करेंगे। हमारा पूरा पानी डो में यूज़ हो जाएगा। देखिए इस तरीके से हम अच्छा डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा ऐसा होना चाहिए कि अधिक टाइट भी ना हो और अधिक ढीला भी ना हो। अब हम इसे 15 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको छोटे-छोटे भागों में इस तरीके से बांट लेंगे और इसे इस तरीके से लंबा कर लेंगे। किसी भी चिकने सरफेस पे आप इसको रखकर हथेली से आगे की तरफ दबाव देते हुए इस तरीके से फाफड़े तैयार कीजिए और चाकू की सहायता से निकाल लीजिए। यदि आपके पास कोई पतली पट्टी है तो आप उससे आसानी से कर सकते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से फाफड़े निकाल लिए हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और सारे फाफड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो चलिए इन्हें फ्राई करते हैं। हमें इसे फ्राई करते समय ध्यान देना है कि लो टू मीडियम हीट पे हमें इसे फ्राई करना है, नहीं तो हमारे फाफड़े अच्छे से सिक नहीं पाएंगे और ऊपर से जल भी जाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें इसे फ्राई करना है। फाफड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। देखिए कितने क्रिस्पी फाफड़े तैयार हुए हैं। इसी तरीके से हम सारे फाफड़ों को तैयार कर लेंगे। आप इन क्रिस्पी फाफड़ों का मज़ा गर्मा-गर्म जलेबियों के साथ ले सकते हैं। जलेबियों की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हैं। बाकी बचे हुए फाफड़ों को फ्राई करेंगे। आप इसको आसानी से घर पर बना सकते हैं और कभी भी इंजॉय कर सकते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
हमारे सारे फाफड़े सिक कर तैयार हो गए हैं। आई होप आपको यह रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इसे घर पर ज़रूर बनाइए और मेरे रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स करके बताइए आपको यह कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।